आईपील के 49 मुकाबले में चिन्ड़ी सुपर किंग्स और मुंबई इंडियन्स की भड़नत देखने को मिलेगी ये मुकाबला चेपाउक स्टेडियम में खेला जाएगा दोनों के बीच हुए पिछले मुकाबले में CSK ने मुंबई इंडियन्स को साथ विकेट से माद दी थी बात अगर हेड टू हेड मैचों की करें तो 35 मुकाबलों में 20 मुंबई और 15 चिन्ड़ी ने जीते हैं ये मुकाबला इसलिए भी एहम होगा क्योंकि एक तरफ धोनी तो दूसरी तरफ वोहिच शर्मा होंगे पिछले जीत के बाद रॉयल चलेंजर्स बैंगलूर और दिल्ली कैपिटल्स IPL के 50 मैच में आमने सामने होंगे RCB ने पिछले मैच में लखनओ को धूल चटाई थी तो वहीं दिल्ली ने गुजरा टाइटन्स को माद देते हुए उलट फेर किया था दोनों टीमों के हैड टू हैड मुकाबलों की बात करें थी तब उनका ग्राफ उपर नीचे होता रहता था मुझे लगता है कि वो जल्द बुम्रा की जगह ले सकते हैं खराफ ओम के कारण टेस्टीम से बाहर किये गए सुर्य कुमार यादव अब 7 जून से 11 जून तक ओवल में आस्टेलिया के खिलाफ आई सी सी डवलो टी सी फाइनल के लिए स्टेंड बाई खिलाडी के तोर पर लंदन जा सकते हैं बिची सी आई के एक सूत्र ने बताया है कि अफीशल तोर पर ये तैन नहीं किया गया है लेकिन सूर्य को हाल ही में बोला गया है कि वो अपना यूके का भी जाथ तयार रखे सूर्य कुमार गयादब से पहले बिसी सी आई ने सरफरास खान, रिदुर राजगाय, कवार्ट, ईशान किशन, तेज गिंदबाज, मुकेश कुमार और नवदीप सैनी को पहले ही डेवलो टी सी फाइनल के लिए स्टेंड बाई खिलाडी के तोर पर चुना हुआ है पूर्वभारती स्पिनर हरवजन सिंग ने विराट कोहली को दोबारा टीम इंडिया की कप्तानी सौंपे जाने में दिल्चस्पी नहीं दिखाई है दरसल कोहली ने 2021 में RCB और भारत की T20 टीम की कप्तानी छोड़ी थी भज़ी के मताबिक कोहली को स्टैंड इन कप्तान बनाना एक बड़ा कदम पीछे लेने जासा होगा नरिंदर मोदी स्टेडियम में भिड़ेंगे भारत और पाकिस्तान वर्ल्लकप 2023 के शेडियूल का जल्द एलान करेगा बी सी सी आई इन्यान प्रीमियर लीग खत्म होने के बाद बी सी सी आई वंडे वर्ल्लकप के शेडियूल का एनाउंस्मेंट करेगा अगर सब कुछ प्लानिंग के मताबिक रहा तो वर्ल्लकप पांच अक्टूबर से शुरू होगा वर्लकप के लिए अमिदाबाद के लावा बेंगलोरू, चेननाई, दिल्ली, धरमिशाला, गुवाहाटी, हैदराबाद, पोलकाता, लखनओ, इंदौर, राजकोट और मुंबई को भी शॉटलिस्ट किया गया है 46 दिनों तक चलने वाले स्टोनामेंट के दोरान तीन नॉकाउट राउंड समेत कुल 48 मैच खेले जाएंगे रिपोर्ट के मताबिक खबरे सामने आ रही हैं कि भारतिया टीम ने BCCI से रिक्वेस्ट की है कि स्पिनरों को फाइदा पहुचाने वाले स्टेडियों में आस्ट्रेलिया, इंगलिंड, न्यूजिलेंड रो दक्षिन अफरीका के खिलाब मैच खेले जाएं जिससे टीम इंडिया को फाइदा मिले औलंपिग मेडलिस्ट नीरज चोपडा का मिशन पैर श्रू हो गया है औलंपिग में गोल्ड मेडलिस्ट रहे नीरज दुहा में डावेदारी पेश करेंगे नीरज चोपडा इस लीग में मौझूदा चेंपियन है पिछले साल जीरिक में ये खिताब जीते वाले चुपड़ा पहले भारती एथलीट थे युवाख खिलाडी उत्म सिंग को 23 मई से 1 जून तक उमान में खेले जाने वाले जूनियर होकी इश्यकप के लिए भारती टीम का कप्तान बरकरा रखा गया है उत्म की कप्तानी में भारत ने पिछले साल फुलतान जोहर कप का खिताब जीता था